दोस्तों, 1945 में अपने पहले भयानक इस्तेमाल के बाद से ही परमाणु हथियार दुनिया भर में चिंता और डर का एक प्रमुख कारण रहे हैं। हमारे विश्व नेता लगभग एक सदी से बात जानते हैं कि परमाणु युद्ध इस दुनिया को उस तरह से तबाह कर सकता है जैसे पहले कभी नहीं देखा गया था। लेकिन वास्तव में ऐसे हालातों की कितनी संभावना है और अब तक का गिराया गया सबसे बड़ा परमाणु हथियार कौन सा था और वैसे भी एक परमाणु हथियार काम कैसे करता है? तो पहन लीजिए अपने हेजमेट सूट और हो जाइए तैयार अंजाम के लिए, क्योंकि आप पर गिरने वाला है एक बड़ा सा नॉलेज बम। तो चलिए थोड़ा इतिहास से शुरू करते हैं और पूछते हैं सवाल कि आखिर परमाणु बम क्यों बनाए गए थे। 1938 में दुनिया के युद्ध में जाने से ठीक एक साल पहले जर्मन वैज्ञानिक ऑटो हान बर्लिन की एक लेबोरेटरी में काम कर रहे थे, जब उन्होंने एक बहुत ही अद्भुत चीज की खोज की जिसे न्यूक्लियर एनर्जी कहा जाता है। हान ने देखा कि एटम के स्ट्रक्चर को अलग करने से बहुत ज्यादा एनर्जी निकलती है, जो इस दुनिया में मौजूद मटेरियल का सबसे सिंपल फॉर्म है। जब उनकी कामयाबी की खबर फैली तो अमेरिका के राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट परेशान हो गए कि जर्मन इस नई एनर्जी का इस्तेमाल एक सुपर हथियार बनाने के लिए करेंगे, इसलिए उन्होंने अमेरिका के वैज्ञानिकों को पहले ही इसे बनाने का काम सौंप दिया। इन कोशिशों को तब और बढ़ा दिया गया। दिसंबर 1941 में अमेरिका सेकेंड वर्ल्ड वॉर में शामिल हुआ और रूजवेल्ट ने मैनहट्टन प्रोजेक्ट शुरू किया। मिलिट्री और कई सौ साइंटिस्ट ने न्यूक्लियर एनर्जी हथियार को बनाने के लिए मैनहट्टन न्यूयॉर्क में स्थित इस प्रोजेक्ट में साथ मिलकर काम किया। इसके बनने के 4 साल के बाद ही इसका लक्ष्य पूरा हो गया। 16 जुलाई 1945 को अमेरिका ने परमाणु बम का पहला परीक्षण किया, जिसका नाम कोड में था ट्रिनिटी टेस्ट। ये बम न्यू मैक्सिको के सोकोरो के ऊपर एक प्लेन से गिराया गया था और इसमें 1 किलोटन या 1000 टन परमाणु बमों जितनी विनाशकारी शक्ति थी। विस्फोट ने अमेरिका की सेना को झकझोर दिया और बम गिरने वाली जगह पर रेडिएशन बुरी तरह से फैल गया। इसका असर आज भी खास इलाके में उसके 10 गुना से भी ज्यादा है। दूसरे शब्दों में कहें तो ये एक शानदार कामयाबी थी। एक महीने से भी कम समय के बाद अमेरिका इस भयानक नई तकनीक का भयानक इस्तेमाल करने वाला था। युद्ध लगभग खत्म होने वाला था, लेकिन जापान ने हार मानने से इनकार कर दिया था और नए राष्ट्रपति हैरी एस ट्रूमैन ने हिरोशिमा पर न्यूक्लियर बम गिराने का हुक्म दे दिया। जब लिटिल बॉय नाम के इस बम को गिराया गया तो सब कुछ बदल गया। मिशन के लिए चुना गया plane B-29 super fortress bomber, जिसे the Enola गे के नाम से जाना जाता है, 6 अगस्त 1945 को लोकल टाइम के हिसाब से सुबह 9:14 पर हिरोशिमा पहुंच गया। बॉम्बार्डियर थॉमस फेरेबी ने लगभग 10,000 पाउंड का बम गिराया। फिर पायलट पॉल टिबेट्स जल्दी से मुड़े और जितनी तेजी से शहर से दूर जा सकते थे निकल गए। 43 सेकंड बाद लिटिल बॉय ने 16,500 टन से ज्यादा TNT force के साथ विस्फोट किया। परमाणु विस्फोट ने तुरंत अपने रास्ते में आने वाली किसी भी चीज को जलाकर राख कर दिया और उसके चारों तरफ जमीन को 7000 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज्यादा तापमान तक झुलसा दिया और एक विस्फोट किया जिसने इमारतों और मीलों तक फैली जमीन को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया। ये धरती पर नर्क जैसा था। एक डरावना मशरूम क्लाउड शहर से 20,000 फीट हवा में ऊपर उठ गया, जिससे नीचे वालों को सूरज की रोशनी नहीं मिल पा रही थी। लेकिन फिर भी जापान के सम्राट हिरोहितो ने पीछे हटने से इनकार कर दिया। हैरान लेकिन बेफिक्र होकर ट्रूमैन ने दूसरा बम गिराने का हुक्म दिया। इस बार नागासाकी शहर पर फैटमैन नाम का ये बम पिछले बम से भी बड़ा और शक्तिशाली था। फैटमैन को एक अमेरिकी विमान से गिराया गया था और हिरोशिमा पर बमबारी के 3 दिन बाद नागासाकी के ऊपर विस्फोट किया गया, जिसने शहर के 212 स्क्वायर मील से ज्यादा इलाके को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया। एक दूसरा मशरूम क्लाउड हवा में ऊंचा उठ गया और कोई भी बदकिस्मत आदमी जो पहले विस्फोट में बच गया था रेडियो एक्टिव बारिश की वजह से जल गया। हाँ, विस्फोट से थोड़ा दूर होने की तुलना में ज्यादा जलना शायद बेहतर है। जो लोग विस्फोट से सीधे तौर पर प्रभावित नहीं हुए थे, उन्हें जलन, अंदरूनी चोटें और अंधेपन जैसी सभी तरह की भयानक बीमारियों का सामना करना पड़ा था और उनमें से कईयों ने दम तोड़ दिया था। इस तरह की तबाही को देखकर सम्राट हिरोहितो ने आखिरकार देश के आत्मसमर्पण की घोषणा कर दी। 2 लाख से ज्यादा निर्दोष लोगों की जान की कीमत पर मित्र राष्ट्रों ने इस युद्ध को जीत लिया। दोस्तों, ये कोई आश्चर्य की बात नहीं हो सकती है कि यूनाइटेड नेशंस का पहला एग्जीक्यूटिव एक्ट परमाणु हथियारों को हटाने की मांग करना था और हैरानी की बात तो यह है कि इसे पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया गया था। युद्ध के बाद के सालों में अमेरिका ने परमाणु बमों का परीक्षण किया था। इसके अलावा सोवियत यूनियन, जिस पर कम्युनिस्टों का शासन था और अमेरिकन लाइफस्टाइल का कड़ा विरोध करता था, उसने खुद के न्यूक्लियर प्रोग्राम को तेज कर दिया। 1949 में सोवियत यूनियन परमाणु बम को एक्टिवेट करने में कामयाब रहा, जिससे वो ऐसा करने वाला दूसरा देश बन गया। कोल्ड वॉर ऑफिशियली शुरू हो चुका था। पूरी तरह से अलग सोच वाले दो देश और दोनों के पास इंसानों द्वारा बनाए गए अब तक के सबसे शक्तिशाली हथियार थे। तो आखिर क्या गलत हो सकता था? लेकिन आप जानते हैं कि आप कहाँ गलत नहीं हो सकते। तो दोस्तों, नीचे दिए गए लाइक और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके आप इस तरह की अद्भुत जानकारी और कंटेंट लगभग हर दिन अपने होम पेज पर पा सकते हैं। एनीवे, लौटते हैं धमाकों की तरफ। सोवियत यूनियन से पहले सफल परमाणु परीक्षण के 3 साल बाद और कोल्ड वॉर के तनाव के बढ़ने के साथ ही अमेरिका ने 1952 में दुनिया के पहले हाइड्रोजन बम को उड़ाकर परमाणु हथियारों को एक नए लेवल पर पहुंचा दिया था। क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह hydrogen bomb OG atom bomb से कितना ज्यादा शक्तिशाली था? 10 गुना, 100 गुना? नहीं, ये हिरोशिमा पर गिराए गए बम से 1000 गुना ज्यादा शक्तिशाली था। जब एक पूरे शहर का सफाया कर देना ही काफी नहीं होता है। जब बम एक रिमोट पैसिफिक आइलैंड पर फटा तो उसमें 10.4 मेगाटन TNT जितनी ताकत थी। ये 10 मिलियन टन से ज्यादा मटेरियल है। बड़े पैमाने पर हुए इस विस्फोट ने कम से कम 4 मील चौड़ा एक आग का गोला बनाया, जो एक्सपर्ट्स के हिसाब से 1000 सूरज की रोशनी के मुकाबले में ज्यादा चमकीला था और दर्शकों द्वारा इसकी गर्मी को 30 मील दूर तक महसूस किया गया था। लेकिन सोवियत यूनियन अमेरिका का बहुत बारीकी से पीछा कर रहा था और अगर आपको लगता है कि आपने अभी जो देखा वो बड़ा था तो दिल थाम कर बैठ जाइए, क्योंकि आपने अभी तक कुछ भी नहीं देखा है। हिरोशिमा पर गिराया गया बम 15 किलोटन का था। पहला हाइड्रोजन बम 10 मेगाटन का था। लेकिन 9 साल बाद 1961 में सोवियत यूनियन ने एक हाइड्रोजन बम का परीक्षण किया जो कि 57 मेगाटन का था, जो कि हिरोशिमा को बर्बाद करने वाले बम की शक्ति का 3800 गुना है। इस हथियार को जार बॉम्बा कहा जाता है और ये 26 फीट लंबा था। साथ ही इसका वजन 27 मीट्रिक टन था, जो लिटिल बॉय के वजन का लगभग 6 गुना था और उसकी लंबाई से 2 गुना था। ये राक्षसी सुपर हथियार इतना बड़ा था कि ये एक प्लेन के अंदर भी फिट नहीं हो पाया था और उसे उसके नीचे लगाकर ले जाना पड़ा था। आप उस बेचारे पायलट की हालत समझ सकते होंगे। उसे और उसके क्रू को इस परीक्षण से बचने का सिर्फ 50-50 चांस दिया गया था। 30 अक्टूबर 1961 को बम ले जाने वाले प्लेन ने उड़ान भरी और टेस्ट साइट की तरफ रवाना हो गया। ये आर्कटिक महासागर में एक आइलैंड है जिसे नोवाया जेमल्या कहा जाता है। आइलैंड पर पहुंचने के बाद चालक दल ने पेलोड रिलीज किया और जितनी जल्दी हो सके वहां से निकलने की कोशिश की। उन्हें और ज्यादा समय देने के लिए उस विशाल विस्फोट में एक पैराशूट लगा दिया गया था ताकि वो धीरे से नीचे आ सके। फिर भी जब उसने विस्फोट किया तो वो इतना शक्तिशाली था कि उसकी शॉक वेव प्लेन से टकरा गई, जिससे वो 3000 फीट से ज्यादा नीचे आ गया।
Пылевой столб, поднимающийся с земли, быстро увеличился в объеме. Через несколько секунд после взрыва.
शुक्र है कि पायलट ने प्लेन को कंट्रोल कर लिया, लेकिन विस्फोट ने 22 मील के अंदर मौजूद सारी चीजों को तबाह कर दिया और 37 मील की ऊंचाई पर एक विशाल मशरूम क्लाउड बना दिया। प्लेन के चालक दल ने देखा कि शानदार भयानक धूल के बादल ने आकाश में उस जगह छेद कर दिया था जहां वो कुछ ही देर पहले मौजूद थे, और वो जितनी जल्दी हो सके वहां से तेजी से भाग निकले। सोवियत नेता निकिता खुश्चेव ने असल में अमेरिका को सिर्फ ये दिखाने के लिए परीक्षण किया था कि किसकी मिलिट्री कैपेसिटी ज्यादा ताकतवर थी। बेशक बम अपने आप में बहुत शानदार था, लेकिन इम्प्रैक्टिकल भी था और कई छोटे बमों को गिराने जितना प्रभावी नहीं था, इसलिए किसी भी पक्ष द्वारा कभी भी बड़ा बम बनाने की कोशिश नहीं की गई थी। आज भी जार बॉम्बा अब तक बनाया गया और इस्तेमाल किया जाने वाला सबसे बड़ा परमाणु हथियार बना हुआ है। लेकिन मैं कल रात का खाना खाने के बाद इसे पीछे छोड़ने काफी करीब आ गया था मेरे भाई। इस सच के बावजूद कि कोई भी बम कभी भी जार बम्बा की शक्ति का सामना नहीं कर सका। 1945 और 1980 के बीच दुनिया भर में परमाणु परीक्षणों में 510 मेगाटन बम विस्फोट किए गए। ये पूरे सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इस्तेमाल की गई विस्फोट शक्ति से 170 गुना ज्यादा है, और जबकि अमेरिका और सोवियत संघ निश्चित रूप से बमों की बौछार करने के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार थे, लेकिन वो अकेले नहीं थे। 1980 तक यूके, फ्रांस और चाइना सभी अपने अपने परीक्षणों के साथ मैदान में उतर चुके थे, लेकिन बहुत छोटे पैमाने पर। 5 देश जो किसी भी बंजर जमीन से दिन के उजाले को उड़ाने की कोशिश कर रहे हो, तो आपको क्या लगता है कि उससे पर्यावरण को कुछ नुकसान हुआ होगा, है ना? हम पूरी तरह से तो नहीं जानते कि सदियों के परीक्षण के दौरान कितने न्यूक्लियर पार्टिकल्स एटमॉस्फेयर में छोड़े गए हैं, लेकिन हम ये जरूर जानते हैं कि ये बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा, और जो ऊपर जाता है उसे नीचे आना होता है। कोल्ड वॉर के दौरान सोवियत यूनियन के पसंदीदा परमाणु परीक्षणों की जगहों में से एक कजाकिस्तान के सेमीपालाटिंस्क में है, जमीन का एक छोटा सा टुकड़ा जिसे the polygon कहा जाता है। आज भी ये इलाका पूरी तरह से सबसे ज़्यादा रेडियो एक्टिव जगहों में से एक है। यहाँ लगभग 450 परमाणु विस्फोट किए जा चुके हैं और हर विस्फोट के साथ बड़ी मात्रा में रेडियो एक्टिव धूल और गंदगी हवा में डिस्चार्ज हुई थी, जो आसपास के शहरों में जहरीले प्रभाव के रूप में फैल गई। 250 मील दूर होने के बावजूद 1956 में किए गए एक परीक्षण के कारण उस्त कोमेनोगोस्त के लगभग 600 लोगों को रेडिएशन से होने वाली बीमारी के कारण अस्पताल ले जाया गया। मेरा यकीन कीजिए, रेडिएशन सिकनेस कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिससे कोई भी गुजरना चाहेगा। अगर आप कभी भी रेडिएशन के हाई डोज के संपर्क में आते हैं तो नतीजे दर्दनाक हो सकते हैं और वो बहुत जल्दी दिखाई देते हैं। इनविजिबल रेज आपके शरीर में प्रवेश करती हैं, इसलिए वो ना सिर्फ आपकी स्किन को बल्कि आपके अंदरूनी हिस्सों को भी नुकसान पहुंचाती हैं। आपके बालों को बनाने वाले सेल्स मर जाते हैं जिससे वो झड़ने लगते हैं। बीमारी से लड़ने वाले व्हाइट ब्लड सेल्स भी मर जाते हैं जिससे आपका इम्यून सिस्टम कमजोर पड़ जाता है। यहाँ तक कि आपके डीएनए पर भी हमला किया जाता है जिससे वो टूट जाता है और बदल जाता है। आप बीमार, कमजोर और परेशान महसूस करने लगते हैं। लेकिन अगर आप शुरुआत में रेडिएशन के डोज से बच भी जाते हैं तो आपको सालों बाद ल्यूकेमिया या कैंसर जैसी जानलेवा बीमारियां होने का खतरा रहता है। उस्त कोमिनोगोस के कई लोगों के साथ भी ठीक ऐसा ही हुआ था। लेकिन इन परीक्षणों का असर सिर्फ एक पीढ़ी के लोगों पर नहीं हुआ। उस समय गर्भवती महिलाओं में फिजिकल या लर्निंग डिसेबिलिटीज वाले बच्चों को जन्म देने की संभावनाएं ज्यादा थीं, क्योंकि डीएनए म्यूटेशन अक्सर बच्चों में ट्रांसफर हो जाता है। कुल मिलाकर माना जाता है कि 3 पीढ़ियों में 3.5 लाख से ज्यादा लोग सिर्फ सेमीपालाटिंस्क में किए गए टेस्ट से प्रभावित हुए थे। हे भगवान! लेकिन वास्तव में ऐसा क्या है जो इन राक्षसी हथियारों को इतना शक्तिशाली बनाता है? तो हम इतने कम समय में मामूली बमों से सामूहिक विनाश के विशाल हथियारों की तरफ कैसे बढ़े? इसका पता लगाने के लिए हमें 1938 में जर्मन वैज्ञानिक ओटो हैन के पास वापस लौटना होगा। उन्होंने न सिर्फ न्यूक्लियर एनर्जी को डेवलप किया, बल्कि एक ऐसे प्रोसेस को भी डेवलप किया कि जिसे न्यूक्लियर फिशन के रूप में जाना जाता है, और ये वो प्रोसेस है जिसने तबाही के लिए हमारी मौजूदा ताकत को जन्म दिया है। ओके, तो ये प्रॉब्लम कुछ ऐसी है। इस दुनिया में सब कुछ परमाणुओं से बना है। आप, मैं, जिस कुर्सी पर बैठे हुए हैं वो, यहाँ तक कि आपके दादाजी के नकली दांत भी, वो इतने छोटे हैं कि आप उन्हें माइक्रोस्कोप से भी नहीं देख सकते, लेकिन वो हर जगह मौजूद हैं। और हर एटम के अंदर एक न्यूक्लियस होता है जिसमें बहुत सारे प्रोटॉन होते हैं, जिसमें पॉजिटिव चार्ज होता है, और होते हैं न्यूट्रॉन जिसमें कोई चार्ज नहीं होता। ये न्यूक्लियस से कसकर बंधे होते हैं, जिन्हें एक साथ रखने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी की जरूरत होती है, क्योंकि स्वाभाविक रूप से एक जैसे चार्ज वाली चीज़ें एक दूसरे को पीछे हटाती हैं। ज़रा चुंबक के बारे में सोचिए। जब आप पॉजिटिव टू पॉजिटिव दो चुंबकों को एक साथ लाने की कोशिश करते हैं तो रेजिस्टेंस होता है। जब आप चुंबकों पर अपनी पकड़ को हटाते हैं तो वो काइनेटिक एनर्जी छोड़ते हुए पीछे की तरफ चले जाते हैं। यहाँ भी वही नियम लागू होता है। प्रोटॉन एक शक्तिशाली फोर्स द्वारा एक साथ बंधे रहते हैं, लेकिन अगर वो फोर्स टूट जाता है तो उसमें मौजूद सारी एनर्जी निकल जाती है। हिरोशिमा और नागासाकी परमाणु बम दोनों इसी तकनीक के बेसिस पर बनाए गए थे, जिसे न्यूक्लियर फिशन के रूप में जाना जाता है। फिशन को भड़काने के लिए एक एटम के न्यूक्लियस पर एक न्यूट्रॉन को दागा जाता है। जब ये न्यूक्लियस से टकराता है तो उसे दो छोटे न्यूक्लियस में स्प्लिट कर देता है, जिससे हीट एनर्जी के रूप में तेजी से बाहर निकलती है। उसी समय कुछ न्यूट्रॉन न्यूक्लियस से पूरी तरह से बाहर निकल जाते हैं और दूसरे एटम से टकराते हैं और उनके न्यूक्लियस को अलग कर देते हैं और एक चेन रिएक्शन पैदा करते हैं। इस तरह से बड़ी मात्रा में हीट एनर्जी निकलती है जो थोड़े समय में काफी ज्यादा बढ़ जाती है, और ये सब न्यूक्लियस की रिएक्शन पर निर्भर है। न्यूक्लियस न्यूक्लियर को समझे आप? ये एक बेसिक प्रोसेस है जो सभी परमाणु हथियारों को शक्ति प्रदान करता है और ज़्यादातर न्यूक्लियर पावर प्लांट्स इसका इस्तेमाल बिजली पैदा करने के लिए भी करते हैं। लेकिन न्यूक्लियर एनर्जी बनाने का एक और तरीका है जिसे न्यूक्लियर फ्यूजन के रूप में जाना जाता है। ये फिशन से कहीं ज़्यादा शक्तिशाली है और इसका इस्तेमाल हाइड्रोजन बमों को चलाने के लिए किया जाता है। इस स्थिति में एटम टूटने के बजाय आपस में मिल जाते हैं। फ्यूजन सिर्फ हाइड्रोजन जैसे छोटे एटम के साथ काम करता है जिसके न्यूक्लियस में सिर्फ प्रोटॉन होता है। दो हाइड्रोजन एटम एक दूसरे को पीछे हटाते हैं क्योंकि उन दोनों में पॉजिटिव चार्ज होता है, लेकिन अगर उन्हें रिपेल करने वाले फोर्स पर काबू पा लिया जाता है तो वे एक दूसरे के साथ जुड़ने के लिए मजबूर हो जाते हैं, जिससे एक बड़ा एटम बनता है। और इस प्रोसेस के दौरान बहुत सारी एनर्जी रिलीज होती है। तो एटम को आपस में मिलाने के लिए आप उन्हें अलग करने वाले मजबूत फोर्स से कैसे छुटकारा पा सकते हैं? आपको उन्हें जितना हो सके उतनी छोटी जगह में कंप्रेस करने की जरूरत होती है ताकि वो बड़ी मात्रा में गर्मी के साथ टकराने और विस्फोट करने की ज़्यादा संभावना रखते हों। इस तरह वो ना सिर्फ एक दूसरे के करीब होते हैं बल्कि गर्मी उन्हें तेजी से आगे बढ़ाती है। और एक टन गर्मी से मेरा मतलब है कम से कम 180 मिलियन डिग्री फ़ारेनहाइट।
ये तो बेहद गर्म है भाई, ये सूरज की तुलना में 7 गुना ज्यादा गर्म है। सूरज भी न्यूक्लियर फ्यूजन से ही जलता है। सूर्य के केंद्र पर बहुत ज्यादा ग्रेविटेशनल प्रेशर के कारण, जो यहाँ धरती पर एयर प्रेशर से लगभग 200 बिलियन गुना ज्यादा है, एटम को एक साथ इतनी बारीकी से पैक कर दिया जाता है कि फ्यूजन होने के लिए बहुत ज्यादा टेम्परेचर होने की जरूरत नहीं होती। लेकिन पृथ्वी पर हमें टेम्परेचर को बढ़ाकर प्रेशर की कमी को पूरा करने की जरूरत पड़ती है। और क्या आप जानते हैं कि किस चीज से बहुत ज्यादा गर्मी पैदा होती है? जी हाँ, न्यूक्लियर फिशन से। इसलिए हाइड्रोजन बम, जिसे थर्मोन्यूक्लियर हथियार के रूप में जाना जाता है, एक ज्यादा शक्तिशाली फिशन रिएक्शन को शुरू करने के लिए फ्यूजन रिएक्शन से गर्मी का इस्तेमाल करके विस्फोट करता है। दूसरे शब्दों में, जब कोई हाइड्रोजन बम फटता है तो वो सूरज से 7 गुना ज्यादा गर्म होता है। ठीक है, तो अगर आप अभी तक मेरे साथ हैं तो अपनी पीठ थपथपाइए। तो अब हम बमों को शक्ति प्रदान करने वाले बेसिक प्रोसेस के बारे में जानते हैं। तो बम वास्तव में काम कैसे करते हैं? तो आइए उनके अंदर मौजूद फ्यूल से शुरू करते हैं, जो या तो यूरेनियम 235 होता है या प्लूटोनियम 239। ये दोनों रेडियो एक्टिव मेटल हैं, जिसका मतलब है उनके एटम में अनस्टेबल न्यूक्लियई होते हैं। एक अनस्टेबल न्यूक्लियस के अंदर बहुत ज़्यादा न्यूट्रॉन या प्रोटॉन होते हैं। उन्हें स्टेबल होने के लिए वो बाहर निकाल देते हैं। इसे रेडियो एक्टिव डीके कहते हैं और ये रेडिएशन के रूप में एनर्जी को पैदा करता है। अनस्टेबल न्यूक्लियई वाले एटम न्यूक्लियर के फिशन से आसानी से टूट जाते हैं, तो उनका इस्तेमाल परमाणु हथियारों में क्यों किया जाता है? दोस्तों, लिटिल बॉय का डिजाइन बहुत सिंपल था। इस बम के अंदर यूरेनियम 235 के दो अलग अलग टुकड़े थे, प्लग और टारगेट। जब विस्फोट हुआ तो शेल के अंदर कई हजार पाउंड विस्फोट भरा हुआ था, जिसने प्लग को एक बैरल से नीचे और टारगेट की तरफ पुश कर दिया। यूरेनियम के दो टुकड़े आपस में टकरा गए, जिससे एटम एक फिशन रिएक्शन शुरू करने के काफी करीब आ गए और उनकी ताकत तेजी से बढ़ गई, जब तक कि ये एक भयानक आग के गोले के रूप में बम के शेल से बाहर नहीं निकल गए। सभी परमाणु हथियार इस आग के गोले को बनाते हैं और ये इतनी तेजी से फैलता है कि एक मेगाटन हाइड्रोजन बम में, जो लिटिल बॉय की तुलना में कहीं ज्यादा शक्तिशाली है, ये एक मिलीसेकंड से भी कम समय में 440 फीट तक पहुंच सकता है। भाई दोस्तों, लिटिल बॉय असल में काफी बेअसर था। यही वजह है कि किसी ने भी कभी भी हथियारों का कोई बड़ा और ज्यादा शक्तिशाली वर्जन नहीं बनाया। नागासाकी पर गिराए जाने वाले बम फैटमैन का डिजाइन बहुत अलग था। फैटमैन को यूरेनियम 235 के बजाय प्लूटोनियम 239 द्वारा ऑपरेट किया गया था, लेकिन इस्तेमाल किए गए प्लूटोनियम 239 में प्लूटोनियम 240 की भी थोड़ी सी मात्रा थी। ये एक अलग तरह का प्लूटोनियम है जिसे आइसोटोप कहा जाता है। प्लूटोनियम 240 की फिशन स्पीड प्लूटोनियम 239 की तुलना में ज़्यादा तेज होती है, जिसका मतलब है कि अगर लिटिल बॉय के जैसे वेपन डिजाइन का इस्तेमाल किया गया होता तो प्लूटोनियम के दो मास को एक साथ लाने से पहले ही फिशन शुरू हो जाता। इससे ये इतना खराब हो जाता कि ये इस्तेमाल के लायक नहीं रह जाता। इसलिए एक और डिजाइन के बारे में सोचा गया। फैटमैन के लिए बम के बीच में एक प्लूटोनियम के गोले को रखा गया था। इसके चारों तरफ यूरेनियम की एक लेयर रखी गई थी। यूरेनियम की लेयर ने प्लूटोनियम को जगह में रखा और फिशन रिएक्शन के लेवल में सुधार करते हुए न्यूट्रॉन को वापस कोर में रिफ्लेक्ट करने में मदद की। एक्टिवेट होने पर प्लूटोनियम स्फीयर को दबाते हुए एक सिमेट्रिकल इम्प्लोशन पैदा करने के लिए बम के ब्लॉक्स इसके ठीक चारों तरफ रखते गए। कंप्रेस होने के बाद प्लूटोनियम के अंदर एक डिवाइस को तोड़ दिया गया और न्यूट्रॉन को रेडियो एक्टिव मेटल में इंजेक्ट किया गया।
जिससे फिशन रिएक्शन शुरू हुआ और परमाणु विस्फोट हुआ। लेकिन दोनों बमों के लिए एक और बात ध्यान में रखनी थी, विस्फोट शुरू कैसे किया जाएगा। जमीन ने तो काम किया होगा, लेकिन बम के एक बड़े हिस्से को एब्जॉर्ब भी कर लिया होगा और अपने रेडियस को सीमित कर दिया होगा। इसके बजाय ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचाने के लिए बमों को हवा में विस्फोट करना पड़ा। ऐसा करने के लिए दोनों में एक खास सर्किट लगाया गया था जो ज़मीन से उसकी ऊंचाई का पता लगा सकता था और सही समय पर विस्फोट कर सकता था। एक हवाई विस्फोट न सिर्फ बड़े एरिया को नुकसान पहुंचाता है, बल्कि एक शॉक वेव को भी भेजता है जो ज़मीन में धंस जाती है और फिर पलटती है और फिर शुरुआती विस्फोट के साथ मिलकर एक और भी बड़ी शॉक वेव बनती है। तो बम गिराने वाले प्लेन के क्रू को सच में इतनी तेजी से भागना पड़ता है। खैर, आजकल की दुनिया में हमें अब इन खतरनाक हथियारों को प्लेन से नहीं गिराना है। इसके बजाय हम उन्हें ऑटोमेटिक मिसाइलों से सीधे हवा में दाग सकते हैं। बैलिस्टिक मिसाइलें रेगुलर बॉम्बर की तुलना में लगभग 20 गुना तेज हैं और हाइड्रोजन से चलने वाले परमाणु हथियारों को ले जा सकती हैं, जो जापान पर दागे गए परमाणु बमों से कहीं ज्यादा खतरनाक है। शुक्र है कि हमारे पास कुछ अच्छे एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी मौजूद हैं। तो आज किन देशों के पास परमाणु हथियार हैं और क्या आपको ये अंदाजा है कि किसके पास सबसे ज्यादा है? हम सटीक आंकड़ों के बारे में पक्के तौर पर तो कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि दुनिया भर की सरकारें अपने परमाणु हथियारों की जानकारी को बहुत गुप्त रखती हैं। लेकिन 2021 के अनुमान के मुताबिक रशिया के पास 6255 परमाणु हथियार हैं, जो इस दुनिया को तबाह करने के लिए काफ़ी हैं। 5550 के साथ अमेरिका उनसे ठीक पीछे दूसरे नंबर पर है। परमाणु हथियार वाले दूसरे 7 देशों में बहुत कम हथियार हैं, जिसमें नॉर्थ कोरिया के पास सबसे कम है, शायद 40 से 50 के बीच, और जबकि 40 बम लगभग 6000 की तुलना में बहुत ज़्यादा नहीं लगते, लेकिन फिर भी ये न्यूयॉर्क शहर को पूरी तरह से मिटा देने के लिए काफ़ी हैं। और कुछ भी हैं जो ये सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि अगर सच में दुनिया पूरी तरह से परमाणु युद्ध में उतर गई तो क्या होगा। एक ग्लोबल कम्युनिटी के रूप में हम वर्तमान में 13,000 से ज़्यादा परमाणु हथियारों पर बैठे हुए हैं, लेकिन ये आंकड़ा थोड़ा गलत है। शांति बनाए रखने की कोशिशों के कारण अब सिर्फ 3,000 से 4,000 हथियार ही एक्टिव हैं और बाकियों को डीएक्टिवेट कर दिया गया है। ये 1986 की तुलना में बहुत ही कम है, जब 70,300 एक्टिव बम थे, जो पूरी दुनिया के लिए एक रिकॉर्ड था। बेशक 4000 परमाणु हथियार अभी भी सारी मात्रा में नुकसान पहुंचा सकते हैं और अगर उनका 10वां हिस्सा भी उनके निशाने पर आ गया तो जान माल का भयानक नुकसान होगा, और ना सिर्फ रेडिएशन एक्सप्लोजन से बल्कि फायर स्टॉर्म से भी। हाँ, जैसे कि परमाणु हथियार काफी खराब नहीं थे। हिरोशिमा में बम द्वारा शुरू की गई हर अलग अलग भयानक आग की लपटों में समा गई। गर्म हवा उठी और जलती हुई तेज हवाएं पैदा हुई जो आग के अंदर की तरफ मुड़ी और उसे भड़का दिया। इसने उसे और भी मुश्किल बना दिया और आखिर में गायब होने से पहले इसने लगभग 4.5 स्क्वायर मील तक अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को बर्बाद कर दिया। न्यूक्लियर विंटर के रूप में जाने जाने वाले कयामत के दिन की एक थ्योरी के हिसाब से अगर काफी बम विस्फोट हो जाते हैं तो हजारों भयानक फायर स्टॉर्म दुनिया भर में फैल जाते हैं, जिससे बाद में करोड़ों टन धुआं और राख फैल जाता है। इससे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर को घेरने वाले पार्टिकल्स का एक मोटा बेल्ट बन जाएगा जो हमारी दुनिया को अंधेरे में डुबा देगा। सूरज की रोशनी की कमी से तापमान में भारी गिरावट आ जाएगी और धरती पर मौजूद ज्यादातर पौधों और जानवरों के जीवन को भारी नुकसान होगा। बचे हुए लोग ठंडी बंजर जमीन में सूखी फसलों, मरते हुए जानवरों, बर्बाद शहरों और बुनियादी ढांचे के साथ फंस जाएंगे और काले बादल पूरे एक दशक तक बने रह सकते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो ये बहुत अच्छा नहीं होगा। पर जरा ठहरिए, अपनी पूरी जिंदगी की बचत को एक फॉल आउट बंकर और बीन्स के 1000 के अंश पर खर्च करने से पहले आपको इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि हम शायद जल्दी ही किसी भी समय कयामत का दिन नहीं देखने वाले हैं। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के खत्म होने के बाद से इंसान के पास खुद को बर्बाद करने की शक्ति मौजूद है। इसके बावजूद 1945 के बाद से किसी भी परीक्षण के अलावा कभी भी परमाणु हथियार का इस्तेमाल नहीं किया गया। क्यों? परमाणु युद्ध से किसी को कोई फायदा नहीं होता है। अगर एक देश दूसरे देश पर परमाणु हमला करता है तो बचाव करने वाला देश जवाब में एक परमाणु विरोधी हमला शुरू कर सकता है और दोनों देशों को अपने अंत का सामना करना पड़ेगा। हम इसे म्यूचुअली अश्योर्ड डिस्ट्रक्शन कह सकते हैं और ये अच्छा नहीं है। कोल्ड वॉर के दौरान इसने काफी अच्छा काम किया, लेकिन अब ये थोड़ा ज्यादा मुश्किल है। दुनिया भर के देशों के तेज गति से हाइपरसोनिक मिसाइलें विकसित करने के कारण मौजूदा डिफेंस सिस्टम अब काफी नहीं है। हाइपरसोनिक मिसाइलों से लड़ना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि वो ना सिर्फ 1 मील प्रति सेकंड से ज्यादा तेज रफ्तार से उड़ती हैं, बल्कि अपने बैलिस्टिक काउंटर पार्ट की तुलना में ज्यादा फ्लेक्सिबल भी होती हैं। अमेरिका, रशिया और चाइना कई दूसरे देशों के साथ मिलकर टेक्नोलॉजी डेवलप करने पर काम कर रहे हैं, इसलिए म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन अभी भी लागू होता है। दिलचस्प बात यह है कि इस वजह से सिर्फ एक देश के पास ताकत होने की तुलना में हमले की संभावना बहुत कम होती है। मुझे पता है कि इसे सुनने में सुकून नहीं आ सकता, लेकिन बड़े पैमाने पर तबाही के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले हथियार बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। मुझे लगता है कि यही कारण है कि बच्चों के स्टोर में कभी भी परमाणु खिलौने नहीं देखने को मिलते। जो भी हो, दुनिया आज न्यूक्लियर एनर्जी का इस्तेमाल बुरी चीज़ों के बजाय अच्छी चीज़ों के लिए करने को ज़्यादा फिक्रमंद है। इनफैक्ट पूरी दुनिया की बिजली का लगभग 10% हिस्सा अब न्यूक्लियर से ही आता है। ये अच्छी बात है क्योंकि ये पर्यावरण को खराब नहीं करता और फॉसिल फ्यूल जलाने से लगभग 10 मिलियन गुना ज़्यादा बेहतर है। न्यूक्लियर रिसर्च ने डॉक्टर्स को कैंसर के खिलाफ उनकी लड़ाई में भी मदद की है, जिससे उन्हें ट्यूमर को नष्ट करने के लिए जरूरी रेडिएशन की मात्रा का अंदाजा लगाने में मदद मिली, जबकि नॉर्मल टिश्यू को कोई नुकसान नहीं होता है। हम अपने खाने पर हानिकारक बैक्टीरिया को मारने के लिए भी रेडिएशन का इस्तेमाल करते हैं, तो ये इतना बुरा भी नहीं है। और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के कारण हम वास्तव में एक बेहतर दुनिया बनाने की दिशा में कुछ कदम उठा रहे हैं। आइए उम्मीद करते हैं कि हम वहां पर पहुंचने से पहले उस दुनिया को छोटे टुकड़ों में नहीं उड़ाएंगे, है ना? तो दोस्तों, आज आप इस सब के बारे में क्या सोचते हैं? अगर हम कभी न्यूक्लियर एनर्जी की खोज नहीं करते तो क्या हम बेहतर होते, या फिर क्या परमाणु हथियारों के डर ने और बड़े स्तर के युद्ध को रोक दिया है? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आकर बताएं। और हाँ, देखने के लिए शुक्रिया, देखने के लिए शुक्रिया, देख।